लोग जैस्री अराम बोलते हैं कभी अपने सुना किसी को जैस्री लक्षमन बोलते हुए भगवान वो भी है यहां तो गराम पर्दान उसका लड़का बोला रोपाई से हाथ उल्टा करके ख़ला है कि पापा पर्दान है तो विधाग हो गए तो वह आस्मान में छेद करने प एक्स्ट्रीमिसम इस फीचर ऑफ एवरेज माइंड बहुत इंपोर्टेंट फॉर्मूला है से एक्स्ट्रीमिसम इस फीचर ऑफ एवरेज माइंड वैनेवर यो गो तो एक्स्ट्रीम एक्स्ट्रीमिसम इस फीचर ऑफ एवरेज माइंड लोग जैस्री अराम बोलते हैं भगवान वो भी लेकिन लक्ष्मन जी एक्स्टेमिस्ट है दोनों लोग लंका जा रहा है और समंदर सामने पड़ा राम चंदर जी ने हाथ जोड लिये वेन रिचल पावर और रिस्पेक्ट प्रोटिकॉल तो उनको पावर चाहिए शो करने के लिए पावर इस्टू सर्व पावर का यह सबसे बड़ा प्रिंसिपल है पावर इस्टू सर्व जो अब जो सर्व कर रहे हैं वो भगवान बन गए जो मिस्यूस कर रहे हैं वो शैतान बन गए पर पावर दोनों के पास है हम क्यों प्रभु राम कहते हैं भगवान है यहां तो गराम परदान उसका लड़का बोला एरोपा इसे हाथ उल्टा करके ख़ड़ा है कि पापा परदान तो तो विदाय को करें तो वो आस्मान में छेद करने पर दया रहे हैं किसी के फादर मिनिस्टर है वो तो काईदे से बोलता ही नहीं कहावते सबको आती है कि फल्दार व्रिक्ष जुक जाते हैं कहावते सबको आती है फॉलो करना कावते सबको आती है राम भगवान है हाँ जोड़ रहे समंदर को लक्षमन जी गुस्सा भी कर रहे है कि भगवन आप तीन लोग को चलाने वाले प्रॉपर आईएस फर्स राइंग था आपका आईएस में आप हाँ जोड़ रहे हैं अरे तीन दिन तुलसी दास दीने कितने प्यार से लिखा विने नमाना जड़त जल तीन दिन गए तीन दिन बीट और बोले राम सकोप तब भाई बिन होई नपरीत तीन दिन एक दिन नहीं सब्सक्राइब अब तीसरे दिन भी जब वो नहीं सुन रहा है तब उन्हें लक्षमन की तरफ परटना पड़ा कि तू सह भी कर रहा था है निकाल लेके 47 अब पर समंदर देवता बाहर आते हाथ जोड़ते की प्रभु गलती होगे लक्षमन राम लंगा पहुंसते हैं वहां भी आप देखिए उनका पहला स्टैंड क्या है मॉडरेट स्टैंड उनका मॉडरेट कीटर कौन है कौन है उनका दादा यह वैसे भी यह धर्म है उसने दादा भाई नारो जी को भगा दिया तो फिर सकेंड फेस एक्स्ट्रीमिजम अंगद हनुमान एक्स्ट्रेमिस्ट है स्वराजी जब बर्थ राइट लेके जाएंगे जब वह भी नहीं माना तो फिर रवलूक्शनरी टेर्रिरिजम तब ब मारना पड़ेगा इसको उड़ाना पड़ेगा किसी चीज का अबरॉप्टली विरोध करना अधिस वाई अलाइटेंट माइंड इस ओल्वेश अ टिपिकल माइंड फॉर अदर्स ऑल्वेश गांधी सबको समझ में नहीं आ सकते लक्षमन समझ में आएंगे एकदम समझ में आएंगे बहुत सही आदम है तुरंगण निकाल लिया गांधी नहीं आ सकते एन एनलाइटेंड माइंड इस जनरली ए टिपिकल माइंड उसका जो एपरोच है जिसे हम जब क्लास नाइन स्टें में गांधी जी को पढ़ते तो हमें लगता था कि यार क्या जूरूत है हाथ जोड़ने की अग्रेजों को वो एक एवरेज माइंड था बच्चे का जय हैंदा